वालेकुम class three with new lecture countdown welcome. So हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं पेज नंबर 21 20 तक हम लोग कर चुके हैं पेज नंबर 21 हम स्टार्ट कर रहे हैं। पेज नंबर 21 में है let us practice का question number one represent the following numbers on a on a number line. आपने एक लाइन खींचनी है, ठीक है, सेम एज it is मैंने यहाँ सो, आपने एक लाइन खींचनी है और उस लाइन में जैसे आपको दिया हुआ है represent the following number on a line. आपने फॉर एग्जांपल अगर ये लाइन जो है इसको 20 इक्वल पार्ट में आपने डिवाइड करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे one two three four five so fifteen जहाँ पे भी आएगा आपने वहाँ पे रिप्रेजेंट कर देना है कि यहाँ पे 15 है। इस तरह से यहाँ पे आपको 21 दिया हुआ है तो आप मैक्सिमम 30 तक लेंगे और 11 दिया हुआ है तो आप ट्वेंटी तक लेंगे। सो ये आपने लाइन ड्रॉ करनी और उनमें ये नंबर्स बताने हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपके पास identify the numbers shown by an arrow on the given number line. आपको नंबर दिया हुआ है कि आपने नंबर शो करने जहां एरो दिया हुआ है। अब अगर मैं एरो की बात करता हूं तो इस लाइन में तीन एरोज़ हैं, ज़ीरो वन टू, तो ये जो एरो है ये टू पे है, थ्री फोर ये एरो फाइव पे है, सिक्स सेवन ये एरो एट पे है और इसी तरह ये टेन की लाइन है। सो ये एरो के नंबर्स हो गए। एज it is आपने यहाँ भी, भी बताने हैं और यहाँ भी बताने हैं। सो ये क्वेश्चन नंबर टू था आपके पास। पेज नंबर ट्वेंटी टू पे आपका क्वेश्चन नंबर वन है do skip counting in twos in twos and write the numbers. आपने दो नंबर छोड़ के नंबर्स लिखने। यहाँ पे आपको दिया हुआ है twenty five hundred to twenty five hundred ten, twenty five hundred to twenty twenty five hundred ten. तो सबसे पहले हमने लिखा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, दो नंबर छोड़ने यानी एक नंबर हमने स्किप किया तो दूसरा नंबर हम लिख देंगे। जैसे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड वन हमने स्किप किया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड टू लिख देंगे, twenty twenty five hundred three skip किया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड फोर लिख देंगे और उसके अलावा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड फाइव स्किप किया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सिक्स लिख दिया और एज it is आपके पास twenty five hundred seven skip किया, एट लिख दिया, नाइन स्किप किया, टेन लिख दिया। अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये आपके पास जो क्वेश्चन नंबर बी है यहाँ है seven thousand six hundred forty four से आपने 54 तक करना है। तो आपने टू छोड़ने, सबसे पहले आपने ये लिख दिया, उसके बाद आपने 44 है, 44 के बाद क्या आता है 45, 45 नहीं लिखेंगे 46 लिख देंगे, seven thousand six hundred forty six. उसके बाद दोबारा 46 है, 46 के बाद 47 नहीं लिखेंगे, 48 लिखेंगे, seven thousand six hundred forty eight.
और आपने यहाँ इसमें जाना है 54 तक। अगर ये सवाल आपकी इस लाइन में नहीं आ रहा तो आप इसको फेयर कॉपी में लिख सकते हैं। सो, आ, इसके बाद आपके पास है here the money is skip counting in threes. Her number में आपने तीन नंबर छोड़ने, यानी दो नंबर आप स्किप करेंगे और तीसरा नंबर आप लिख देंगे। फॉर एग्जांपल ये है six thousand two hundred twenty one, six thousand two hundred twenty four, twenty two, twenty three skip किया, ट्वेंटी फोर लिख दिया। ट्वेंटी फोर के बाद आता है twenty six, twenty, twenty five, twenty six, twenty five और ट्वेंटी सिक्स को स्किप किया, क्या आएगा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन के बाद क्या आएगा थर्टी, ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी एट को स्किप करेंगे थर्टी आ जाएगा और थर्टी के बाद क्या आएगा थर्टी वन, थर्टी टू को स्किप करेंगे तो six thousand two hundred thirty three. उसके बाद ये थर्टी सिक्स है तो थर्टी सिक्स में से हम अगर थ्री को स्किप करते हैं तो six thousand two hundred thirty nine, यानी दो नंबर आपने छोड़ दिए और तीसरा नंबर आपने लिख दिया। उसके बाद आपके पास पेज नंबर 23 पे भी है skip the count in four and fill in the missing number, यानी इनमें आपने फोर डिजिट छोड़ने हैं, तो वहाँ पे थ्री दिया हुआ था तो फोर को हम छोड़ के थ्री को हम छोड़ के फोर जो फोर्थ नंबर होगा वो हम लिख देंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको दिया है four thousand eight hundred four, four, four के बाद एट दिया हुआ है, एट के बाद ट्वेल्व, सिक्सटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी के बाद फोर यानी थ्री नंबर स्किप करेंगे, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, तो four thousand eight hundred twenty four हो जाएगा। ट्वेंटी फोर के बाद क्या आएगा, फोर नंबर छोड़ेंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा, four thousand eight hundred twenty eight. यहाँ पे आपने फोर नंबर स्किप करने हैं। उसके अलावा आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर जो है skip counting in five, start with the first numbers. अच्छा, अब आपने क्या करना है कि जो आ, इसमें आपने फाइव डिजिट छोड़ने, यानी फोर डिजिट को स्किप कर देंगे, जो फाइव डिजिट होगा उसको लिख देंगे। जैसे यहाँ पे आपको दिया हुआ है three thousand one hundred five से आपने लिखना है three thousand one hundred thirty तक, ये गैप है, इस गैप में आपने फाइव डिजिट छोड़ने हैं। तो आपने क्या किया कि सबसे पहले वाला डिजिट लिख दिया, उसके बाद फाइव के बाद अगर मैं फाइव स्किप करूँगा तो सिक्स सेवन एट नाइन, ये फोर डिजिट हो गए, फाइव डिजिट क्या बन रहा है टेन, तो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड टेन लिख दिया, टेन के बाद फिफ्टीन लिख दिया, फिफ्टीन के बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी फाइव और थर्टी। सो ये इस तरह से आपने लिखने हैं। Hope you have got better. और इसमें कोई मुश्किल नहीं, यहाँ आपने टू डिजिट छोड़ने हैं, यहाँ पे आपने थ्री छोड़ने हैं और यहाँ फोर और फाइव। याद रखिए अगर जैसे कि टू है तो एक नंबर स्किप करके सेकंड आपने लिख देना है, और थ्री में अगर है तो थ्री में टू डिजिट स्किप करके थर्ड आपने लिखना है, और इसमें भी फोर्थ में भी ऐसी होगा और फिफ्थ में भी ऐसी ही होगा। Thank you, वस्सलाम।